हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel Abhi View. आप सभी के लिए मैं एक रिवीजन का पार्ट लेकर आ रहा हूं जिसमें उन सभी छात्रों को मदद मिलेगी जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। इसमें हर सब्जेक्ट के लेसन और टॉपिक वाइज कंटेंट होगा जो मैक्सिमम पाँच मिनट का होगा, जिसे आप कभी भी रिवाइज कर सकते हैं, जैसे सोने से पहले या ट्रैवलिंग के दौरान या एग्जाम से पहले आप देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा पहला कंटेंट है कि माता पिता के ब्लड ग्रुप के आधार पर संतान में कौन सी ब्लड ग्रुप होती है। इससे लगभग हर एग्जाम में एक नंबर का क्वेश्चन आता ही है। जैसे माता का ब्लड ग्रुप ओ है और पिता का ब्लड ग्रुप बी है तो संतान में कौन सा ब्लड ग्रुप होगा। चलिए इसको समझते हैं कि ये कैसे होता है। तो हमारा पहला टेबल, तो हमारा पहला चार्ट है, यदि माता पिता में से किसी का भी ब्लड ग्रुप ओ और दूसरे का ब्लड ग्रुप ए है तो बच्चे में blood group O and A की संभावना होती है। यदि माता पिता के blood group O and B है तो बच्चे में blood group O and B की संभावना होती है। यदि माता पिता के blood group O and A B है तो बच्चे में blood group A and B की संभावना होती है। यदि माता पिता के ब्लड ग्रुप दोनों का ब्लड ग्रुप ओ है तो बच्चे का ब्लड ग्रुप ओ होता है। नेक्स्ट देखते हैं। तो हमारा नेक्स्ट है कि सेम टाइप का ब्लड ग्रुप है। यदि माता पिता का ब्लड ग्रुप सेम है, यदि दोनों का ब्लड ग्रुप ए है तो बच्चे में blood group A and O की संभावना होती है। यदि माता पिता का ब्लड ग्रुप बी है तो बच्चे में बी एंड ओ की संभावना होती है। यदि माता पिता का ब्लड ग्रुप ए बी है तो बच्चे में A B and A B होने की संभावना होती है। यदि माता पिता का ब्लड ग्रुप ओ है तो बच्चे में ओ ब्लड ग्रुप होता। हमारा नेक्स्ट है ए बी ग्रुप। यदि माता पिता में से किसी का ब्लड ग्रुप ए बी है और दूसरे का ए है तो बच्चे में A B and A B blood group होने की संभावना होती है। यदि माता पिता में से किसी का ब्लड ग्रुप ए बी और दूसरे का बी है तो बच्चे में A B and A B होने की संभावना होती है। यदि माता और पिता का blood group A and B है तो बच्चे में जो ब्लड ग्रुप होगा ए बी, ए बी और ओ होने की संभावना होती है। इसमें चार ब्लड ग्रुप मिलता है। तो थैंक यू थैंक यू दोस्तों, लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए अगले कंटेंट के लिए। मैं कोशिश करूँगा कि इससे अच्छा कर सकूँ। धन्यवाद।